साथ श्रकाल जी तुसी देख रहे हो पंजाब मेल यूसे टीवी में बरुन कॉर्मान दा डॉक्टर शो देविश थोड़ा सारें दा बहुत बहुत स्वागत साधे इस्टूडियो देविश पहुंचे ने डॉक्टर सुधी शर्मा जो की एक फिजियो थारपिस्ट ने कर द बिमारीयां धा कि दोनी फिजियो थरपी जिसने भडेलो गाली मदद की थी फिजियो-ठैरपी तु कि प्रहसे ग mudधिरिभून दी ए दॉच्छ पेर्विश क्रेवें मदद किते हैं और्जियो थेरिपी थिधियो थेरेप दोस्य थेरिप साथ अपनी तकलीफ नू लेके डॉक्टर दे को लांदा है जिदे विच असी हडियां दी दर्द टीशूस दी दर्द नू कट कर दे है एक बहुत वदिया लाइन है गी है कि Health is wealth स्वस्ते जीवनी नुश्य दी सबसे बड़ी पुंजी है या तन है जिदे विच अलग लग तरिक्या नाल यानि की Exercise और Electro Therapy दे माध्यम दे नाल असी मरीज दी लाइफ नू चंगे तरिक्या नाल आगे वदान लई असी प्रेरित कर दे है इज़े टाइप्स भी हुंदे है कि किन्ने किन्ने तरिक्या दी हुंदी है जिदा और्थोपेडिक फिजियो तरपी जिन्हों सी ले सकते हैं कि मास पेशियां दी तकलीफ जिदे विच जोडांदा दर्द कंदेदा दर्द पिठदा दर्द आदी शामिल है नियूरो फिजियो तरपी जिदा की स्ट्रोक यानि की पैरलिसिस लखवा ठीक है इदा दी बीमारिया नाल ही नाल बहुत इंपोर्टेंट आज कल देट देट देविच है गिए पेडियाटरिक फिजियो तरपी जिदेविच आदा है कि बच्चें देविच बहुत जादा प्रॉबलम आरे जिदा स्पीश थेरपी दी प्रॉबलम जिदा बहुत से फिजियो तरपी व्रिद्दा स्था देविच जेडे लोका नूँ प्रॉबलम हां दी उन्हों भी फिजियो तरपी डील कर दी है जी जरूरत कदो पेंदिया एक पेशेंट नूँ के होन इनू फिजियो तरपी क्रॉनी पाई कि फिजियो तरपी दी बेसिकली जूरत तद जे किसी मरीज नूँ कोई चोट लगी होई है चोट यानि की कोई भी पुरानी चोट नई चोट या किसे भी तरह दा फ्रेक्चर तो बाद हील हो नहीं फिजियो तरपी दी दूरत पेंदिया ताकि मरीज अपनी डे टूडे लाइफ नूँ ते मुव्मेंट रिलेटेड प बाड़ी दे फिज्यो थर्पी दे की кी एफैक्ट CTquar ढेटे मारे पेंदे है नहीं पैंदे जा कले चंगे चंगे पांदे बहुत हैं की टे पैशेंट मेंगा कि 영 ce पीशेंट जी स्किन बहुत सेंस्टिफ है थोड़े टाइम पिर ले स्किन रेड हो सकती है बट एड़ा दा कोई साइड इफेक्ट नहीं है जिदे नाल पेशेंट नो बहुत जादा जूजना पर नहीं एड़ा दा कोई नहीं आप बहुत बड़ा मित हैगा कि फिजो थेरपी नहीं नाल शायद कोई बहुत बाड़ी बिमारी अगे हो सकती नाइफ फिजो थेरपी बिमारी नों काट करदा है ना की वदौन दा है नेक पेन पें पेन जिड़ाई है देखन नो मिल रहे है क्योंकि कंप्पूटर दा टाइम चाल रहे हार कोई कंप्पूटर लिते काम कर तो यह दिक्कत बड़ी वाद जान दी है कि यह नू दवाई देनार भी राम नी होंदा फिर सुझेस्ट किता जान दा कि तुसी फिजिए थरपी कराओ किवे हल्प करती है फिजिए थरपी ना ओली बैक पेन या नेक पेन फिजिए थेरपी आज देड़ विच और्थोपेड दाट में भी दूस तो बड़ पोश्यर और सिटिंग हैबिट्स और इटिंग हैबिट्स और में भी दू कोई हमें पास्ट में कोई फ्रेक्चर हुआ है उसके बाद की हीलिंग की वज़ज़ से बहुत सारे कारह ने जिनके ओपर फिजिए थेरपी पहले एवलेट करती है क पेशन को यह प्रॉब्लम क्यों हो रही है और साथ ही साथ हम पेशन को एडवाइस देते हैं कि आपने यह आगे यह गलतियां नहीं करनी जिससे आप इससे निजात पास सकें तो फिज़ज़ थेरपी बेसिकली ओवरॉल टीचिस अगुड हेल्दी लाफ तो पेशन सो एप पेशन condition can resolve it easily diet के की help कर दी हे finns देनाड diet basically depends upon condition of the patient कि erk Dust ुपी यह पेशन दी है किस तरह दे सिंटम्चिंट्रम्स आ रहने सprintक को लोकी है कि ज माइस ह creep ही और रहें क्या रहना है to diese me बिश्टर्ब हों देने या कोई हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है उन्हाँ पेशन्ट दे विच असी डाइट दी मॉडिफिकेशन कार देयां जिदा की लो कैल्शियम हुंदा एक यह थे कैल्शियम डाइट प्रेफर कर देजे विच असी कैन देयां कि तुसी स्वेरे उट क्योंकि टेंपरेचर चेंज होएगा ओदेनाल ज्वाइंट स्टेफ हों देने जरा ज्वाइंट से विच फ्लूइड होंदा है जिदेनाल अपने गोडियान नू या अपने सारे श्रीड नू चंगे तरीके नाल मूव अन कर देने ओ ठीक होना शुरू हो जानता है जे सानू अपनी डाइट बहुत ज्यादा सही रखनी चाहिए ताकि सानू कोई प्रॉब्लम ना है एदेले सानू प्रॉपर्ली एड्वाइस लेनी चाहिए दी डॉक्टर देनाल कि सानू आ तकलीफ हैगी आ नहीं कि किसी ने कहा दिया कि मैंनू भी आ प्रॉब्लम से तुसी कि अड्वाइस लो डॉक्टर देनाल कि मैंनू प्रॉब्लम सीगी ता आ की मैं खाना है या नहीं खाना है तो इडपेंड्स अपन पेशन कंडिशन बेसिकल डॉक्टर सुधी के वारी दूसरे डॉक्टर जड़े आम तो ते देखन चाहिए बहुत पेशेंट जेनानू फि या लाइफस्टाइल खराब है कि ओधी डाइट खराब है असी पहले प्रॉपली जज कर देयां सी कारण तक पहुंच देयां कि पेशन नू प्रॉब्लम आन्दी क्यों पही है असी पेशन नू पूछतेयां तुसी की खानने हो की कार देयो कि दा बाट देयो ओड़े हैविनेस ते पेशन अपनी लाइफ नू लीड नी कर सकता सिरफ उनू खतम कर ले असी डाइट दी मॉडिफिकेशन पेशेंट नू कहन देयां जॉइंट्स दिखता भी सारियां थेरपी दूर करती है बलकुल जिदो गल कर देयां करूना नी ते हर पासी ही हुंदा है कि व लोग का नू ब्रीधिंग दी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आंदी पही है क्यों आंदी पही है साड़ा लाइफस्टैल एदा हैगा साड़े आजसे पासी देखे ना पेड हैगी ठीक है साड़ा बिलकुल जेड़ा जेड़ा भी इन्वार्मेंट हैगा साड़ा पॉल्यू लंबे-लंबे साल एने चाहिए दे चड़ने जाहिए ताकि साड़े जड़े लंग जागे और प्रॉपली एक्सपैंड होन ताकि सानू एस कोविड दे विच कोई एदा दा वायरस जे लंग बीच केया भी है असी उन्हों एक्सरसाइज नाल खतम कर सकते हैं जितां बहुत की टेकनीक है ये प्रिकर्शन जेदे विच हथा दे नाल असी पिठते चाती दे कोल ते पिछले पास से असी हथ दे नाल हलका हलका टाप करके उन्हों असी दास्तियां कि तुसी कितना बलगम नूं बाहर लियाना है ताकि फेप्रेजरे सिक्वड दे वेने ओ खुलना शु सर्वाइक कल दी दारन दिना चाहूंगे सी यूट्यूब तो खोल या एक्सरसाइज शुरू कर दिती ओते फिजर थारपिस्ट नू चेक करोना किना जरूरी है कि तुसी कोई नीदियां एक्सरसाइज करनी आने जा गर्दनियां करनी आने कि उसनू दिखा के ही कितियां ज तो ना नू प्रॉपर गाइडलाइन दे नाल ही डॉक्टर दी एडवाइस दे नाली एक्सरसाइज करनी चाहिए क्योंकि जे तुसी अनसेसरली मसल नू ओवर यूस करोगे तो दे नाल ज्वाइंड दे विच पेन, स्टिफनेंस, हैविनेस आएगी ति तो अटी जडी दे प्रॉब्लम है डवाणनू, नीदी है गियए तर नीदे वेच कितना दी एक्सरसाइज जरूरी है? शौल्डर दी है गियए? क्योंकि proper हर चीज दा cause बता होना चाहिए कि problem क्यों आ रही है ति ओदली exercise किस तरह दी ज़रूरी है हर तरह दी exercise हर मरीज ले ज़रूरी नहीं होन दी है टाइम किनक लें दी है Physiotherapy किसे भी बीमारी नो ठीक करन दी वेच Physiotherapy as it is किसी भी condition में कोई fixed time नहीं है It depends upon the condition of the patient and problem अगर patient आपके पास first stage में आता है जो patient normally pain, heaviness due to bad posture Then it takes normally two to three days But there is no fixed time In case of surgical procedure It approximately takes one to two But it depends upon the patient condition and cooperation कि patient आपके साथ कितना cooperate कर रहा है Patient को problem कितनी जादा है Patient का body weight, patient का stamina Patient की muscle strength हर चीज़ इसमें helpful करती है So it depends upon basically patient कि उसको problem किस तरह किया और उसका motivation level और उसकी strength muscles की कितनी है It depends upon that Breast cancer दी सर्जरी तुबाद आम तौरते सुनन चौनदा है कि physiotherapy जड़िया हो करवाला है नहीं चाहिए हो helpful हुन दी है कि वे help कर दिया ब्रेस्ट कैंसर दी सर्जरी तो बाद ये आज की डेट में बहुत बड़ा awareness लोगों को चाहिए कि breast surgery के बाद patients को physiotherapy की need बहुत ज़ादा पड़ती है क्योंकि उसके बाद patient का एक तो motivation level बहुत ज़ादा नीचे गर जाता है secondly patient stress में बहुत ज़ादा होता है patient pain ज़ादा feel करता है क्योंकि उसकी muscle strength बिलकुल zero हो जाती है और परिवार वालों का साथ कई cases में देखा जाता है कि बहुत कम होता है तो patient अपनी problems बता ही नहीं पाता कि मैं किस problem से कब phase कर रहा हूँ तो physiotherapist को visit करने के बाद patient एक तो motivated feel करता है secondly उसको अपनी routine के activities में जाने के लिए physiotherapist प्रेडना देता है कि आपनी उन activities को कैसे करना है अगर सिरफ breast removal है तो patient अपनी routine के activities में बहुत जल्दी आसाता है with the help of the exercises and with the help of motivation sometimes there is involvement of shoulder also जिसमें एक्जिला से भी removal होता है उस case में patient को अपनी shoulder activities को back to normal लाने में बहुत जादा help as well as अपनी advice अपनी family की support की बहुत जादा जूरत तो physiotherapist अकेला ना की patient को बलकि family को भी advice करता है ताकि वो उसको उससे बाहर लाने में help करें ताकि patient अपनी routine के activities नॉर्मली कर पाए या लीड़ नॉर्मल लाइफ डॉक्टर केवार होता है कि हम medicines खा रहे होते हैं और हमें फिर therapy करने के लिए बोल दिया जाते हैं क्या medicine के साथ साथ हम therapy कर सकते हैं कि जा फिर अकेली therapy भी आपको ठीक कर सकते हैं कुछ cases में होता है कि आपको medicines के साथ जब patient की condition बहुत जादा serious है या कोई bed-ridden patient है ICU में patient है ठीक है उस cases में आपको medicine के साथ आपको physiotherapy की need होती है बट नॉमल केसिस में जैसे आपको normal back pain है, neck pain है that is due to our posture and our diet insufficient imbalance in the body उसके साथ को medicines की जरूरत नहीं पड़ती, you have to take only precautions जो आपका physiotherapist आपको बताता है असी गल किती सी cervical दी ते back pain दी जा होर भी इसी के भीमारियां दी गल कर रहे है मैं नी pain दी भी गल दुबारा करूंगी आम तोर दे किया जंदा कि cervical दी कोई tablet बढ़ी नहीं है कि ते थेरपी ही एदा एक लाज एक कारण की है कि cervical दे थेरपी करानी जरूरी क्यों हो जान दी है cervical दे थेरपी करानी जरूरी इसलिए है क्योंकि cervical दा basically cause पता होना चाहिए कि basically cervical हो क्यों रही है क्योंकि normal जे किसी patient दो आज कल दी डेट दे विच जे नॉर्मल पेन भी हैगी ना उस उन सर्वाइकल नाम दे देना है ठीक है? बट हर पेन सर्वाइकल नहीं हो सकती है ठीक है उन्हों प्रॉपली जज करना पैंदा है क्योंकि दे विच अलग लग जे मेडिकल टाम दे विच असे जाहिए अलग लग ग्रेड जुन देने कि पेशन किस ग्रेड दे विच आ रहे है यह उन्हों मसल्स तक हिचाब बहुत ज आ रहा है तो दूस्ती किसी आ नॉमल फिनामेना है कि आप मैंनों नेक पेन होगी है आ मैंनों लग दा सर्वाइकल होगी है तो आजसे पास तो गाइड लाइन लेके कि ने अच्छा सर्वाइकल था नूबी सी कि इन्नू भी सिकितना ठीक होई थी असी और चीज़ां करना अच्छा उनू भी है गिया दर ता सर्वाइकल है गिया या नू है गिया ता बैक पेन ही है कि इन्ना था सानू कोई भी चीज अपने आप नहीं अपनानी चाहिए अलने से नल्टी भी हाव तो अद्वाइस फ्रॉमार दॉक्टर और फिजो थेरेपिस्ट वैदर चेंज नहीं भी चाहिए अच्छाब चाहिए नडी विच गठीया जिद्धा शिकायत हुंदी उन्हा दे विच प्रेशर जड़ बाहर चेंज हुंदी अदेना उना दे विच अक्रादी प्रॉबलम आ जांदी कही तरह सानू दा दा है श्री देवे सूजन आ जां दी है कंई अक् एफेक्ट करना शुरू करन देना है ते गठिये दा इलाज भी है फिजो थेरपी ते गठिये दा इलाज हैगा है जे पेशेंट अर्ली स्टेज दे बीच आदा है या पेशेंट से ज्वाइन दे विच बहुत जादा कोई प्रॉब्लम हैगी उन्हों डील करने ताकि पेशें इन्हों अंदर या खांदा रहनदा है बारों किते नहीं पता चलता कि गठिया की है गा है जब वोदी लास्ट टेज आंदी है तदी हो दे विच हथां दे विच बदलावाना या किते गोड़्यां दे विच बदलावाना फिर पेशेंट सर्जरी दे कोल जानदेने बट ज करना चाहिए जे तुसी खाऊंगे ता फिर फिजियो थेरपी तो अडिती एफेक्ट नहीं घरूगी फिजियो थेरपी दे आज टेस नहीं है गा मैं पहले भी दस्या कि इट डिपेंड्स अपन दा कंडिक्शन की पेशेंट केडी प्रॉब्लम दे नाल तो अड़े को लाय है कि जे तुसी एदा लवोगे स्वेरे उठके उना दी जेडी मसल्स है गया मास पेशिया है उना दे भी खिचाब बहुत जादा होना शुरू हो जानता है तांगर के फिजियो थेरपी देनाला सी पेशेंटी कंडिशन दे उपर डिपेंड करता है कि यसी किना डाइट दे ओंपी तो दूसरी जगा उनखुल पॉसिबल ने को एक ही डॉक्टर तो उपना टरीट्मेंट करन एक जागा तो अपनी आपका कितना जादा आप comfortable हो अपने डॉक्टर के साथ या आप satisfy हो अगर आप अपने डॉक्टर से satisfy हो, अगर आप देख रहे हो कि आपकी बॉडी में changes आ रहे हैं जिस problem से आप doctor के पास गए हो, तो as it is आपको physiotherapist change करने के जुरत नहीं है अगर आप एक जगा से दूसरी जगा shift हो रहे हैं या आपको कोई city change करनी पड़ रही है तो आप अपने doctor के touch में रहे हैं और जिस नए physiotherapist के पास आप जा रहे हैं आप उनसे guideline ले सकते हैं कि पहले मैंने अपने doctor से ये करवाया था तो there is no problem in taking treatment from any other physiotherapist मतलब कोई भी बीमारी हो तो therapy आप कराओ तो आपको असर होगा हाँ लेकिन एक बात आती है कि आपको cable bones के लिए ही therapy करानी है जा किसी और तरीके की disease के लिए है मैंने आपको पहले बताए कि physiotherapy आज की date में लोगों को लगता है कि सिरफ ortho related है पट physiotherapy के और भी बहुत सारी है जैसे accident के बाद के cases में अच्छा उसमें कैसे help करती है accident के बाद के cases में physiotherapy क्योंकि बहुत से patients जो है वो bedridden होते है उनको कोई भी activity नहीं या किसी का एक side का पासा रह जाएगा तो वो अपनी routine में normally नहीं आ सकते तो physiotherapist एक तो उनको motivate करता है तो कि एक उनको कुछ exercises इस तरह की बताते हैं और family को भी motivate करते है कि वो धीरे-धीरे अपनी walking aids को समझ के अपनी day-to-day life में normal आना शुरू कर देते हैं कि एक physiotherapist अच्छा psychologist जासा psychiatric भी होना चाहिए था हाँ बिल्कुल Physiotherapy बेसिकली नहीं सिर्फ exercise से related नहीं है Physiotherapist बेसिकली अपनी patient की mental और health status को देखके भी उसको advice करता है ताकि patient अपनी normal routine में क्योंकि आजकल बहुत जादा stress है लोगों को पर जब कोई patient अपने doctor के पास आता है अगे ता हुंदा सिगा क्यों थावल भी प्रवाइट कर देया बैड भी प्रवाइट कर देया ते होन करोना दे दुरान केडियां केडियां सेफ्टी दा ख्याल रखना चाहिए था प्रवाइट के प्रवाइट केडियां सेफ्टी अपने परिवार नू तो अपने आपनों सुरक्षित रखन ली आँ सब कुछ कर दे पाई है ते फिजियो थेरपी सेशन लेना कोई पूरी गाल नहीं है कोविड देप यह तुसी प्रॉबन लाल जूज रहे हूं ता छोटी जही चीजां है गियां टॉवल बैडशीट सैनिटाइजर तुसी आल है के फिजियो थेरपीस नो विजिट करो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि वरी बहुत सारे लोग का नूशिकायत हों दी कि उनने हड्डी बाद गई कि यह तुबाद गी यह तुबाद गी उदो भी थेरपी काम हो दिये हैं डिपेंड करता है कि स्टेज कॉन सी है पेशिकली डिपेंड्स अपन दे स्टेज ऑप प्रॉब्लम नहीं को प्लास्टर लगता है उस टाम कैल्शियम एक्सेस में दिया जाता है ताकि बोन की हीलिं करने के लिए मुमेंट ताकि वो अपनी नॉमल लाइफस्टाइल जी पाए गोड़्ियां दिया भीमारियां थेहुनापा ओने कही तरीके दिया भीमारियां हुनिया पें नी जांदी है थेज़ गोड़्ियां बिमारियां नूं केवे दूर कार दीये थेरपी मतलब जिना किनिक पेन है कदो जड़ा फिज़ोथेरपिस्ट हो जाके कॉंटेक्ट करन कि किनिक स्टेज जेडी है हुंदा निक पर स्टार्टिंग चल माड़ा माड़ा दुख दा की जाना थेरपिस्ट दे कोड कदो कॉंटेक्ट कर वे डॉक्टर नो पेशिंट जब भी आपकी करें कि अगर आप उसी स्टेज में अपने डॉक्टर को विजट करते हैं तो अब मेभी आप अपने नीज को सर्जरी से बचा रहे हैं और एक्षेक्स डेमेज से बचा रहे हैं और वो फिज़ोथेरपी से हील-on हो सकते क्योंकि आपको अपने लाइफ स्टाइल को चेंज क हुई तथ उसी फटाफट अपने डॉक्टर देनाल कॉंटेक्ट करो ते इत्थ ही कौशन पैदा हुंद है कि डॉक्टर जिन्हों से कॉंटेक्ट करना है चाहे हो सर्वाइकल है बैक बैक पेन है कोई भी और्थो देनाल चाहर भी जड़ी हुए दिक्कत है सिद्ध असी फ फिजो थेरपिस नो विजट कर सकते हैं तिक फिजो थेरपी पी एदा दी ब्रांश है कि जिदे विच असी हडियां दी बिलकुल प्रॉपर ली चेकिंग कारते हैं ते प्रॉपर ली इंस्टुमेंट्स है कि जिदे नाल असी देख देया कि पेशन नो किनी तरह दी ते जानना पैंड़ने लिए देख दूनिया ते कोई लाज नी हले भी केई लोगे दान देने जिदे ना चीजाना नू मानने देसी कोई भी हुंदे लोग जिडे अना कुल चले जान दे ऐसा डा इलाज कर दो वक्रे वक्रे तरीके नाड इलाज कर देने मैं एक गल थे अपने सड़ी होई सी इतना दे लोकानों इतना दे बैमाचों कितना कड़िया जा सागदा आज दी तरीक्च भी जो साइंस नाल नहीं जूड़ रहे आज सब तो बड़ी प्रॉब्लम है गिया बैकवर्ड एरिया दे विच ते कुछ लोकी सिटिस दे बे जद किसे पेशों नो बहु किसे भी डॉक्टर नो विजट कर रहे हैं जाके देख लेना पर उन्हों आ नहीं पता है कि उत्थे जान दे नाल उधी प्रॉब्लम काट होनी है या जादा होनी है ता मित खतम करना बहुत जरूरी है गाए किसी प्रॉपर डॉक्टर दी गाइडलाइन लेगे ता कि असी अपनी प्रॉब्लम तो सॉल कर पाईए ना कि उन्हों वदाईए ठीक है क्योंकि उन्हा लोकां दे जान दे नाल की हुंदा है साधी प्रॉब्लम वद दी है काट नहीं हुंदी है ते डॉक्टर नो ते फिजियो थेरपिस ने होर जादा मैनत करनी पहन दी है ताकि पेशे सके क्योंकि आसी पहले फिन प्रॉब्लम नो नहीं सॉल कर दे जड़ा मालिश वाले ने प्रॉब्लम्स क्रियेट कितिया हुंदी है या असी उन्हों काट कर दे है फिर साधी फिजियो थेरपिया मैडिसिन्स ओदे काम कर दिया है आम तो और ते रिवास हुंदा है कि करे मा कि मालिश नो भी बड़े स्थोच समझ के थे डॉक्टर दी अंडर करना चाहिए कि को होंगे बिलकुल मालिश हर किसे इंसाननों जरूरी नहीं हुंदी है अच्छा मालिश पर्टिकुलरली पेशेंट थे बहुत ज़दा स्वेलिंग है या पेशेंट नो कोई इंजरी होई या चोट लगी हुए उस थांते सानू मालिश ती लोड नहीं है गी है मालिश ती लोड तद है गी है जद साड़ी मसल्स उदी डिमांड कर दियां पहिया ने जिद्धा नॉर्मल बैक पेशें है गी है क्योंकि साड़ी रूटीन वद्या नहीं है गी उस केस ते विच इस बढाई नॉसी अगड़ रगड़ गड़ के रोच कर देया है रोच कर देया है साड़ी मास पीषें कमझोर हूं दियाने तो मालिश सानू अंडर गाइडलाइन करनी चाहें तो आपनी बहुल अराम देनाल ताकि साड़ी बॉड़ी रिलाक्स रोब ना कि ऊवर एक्जर्ट हो देनाल हो जाए नहीं कि तुसी एक पास से थरपी भी करा रही हूँ फिजियो थरपिस्ट दे कोड़ो ते अपनी मर्जी देनाल मालिश कर दे हूँ ताहीं करो जित्वारा डॉक्टर रिकोमेंड करता है बहुत वदिया लग रहे है गल बात करके औ और मैं चांदिया की होर गला बतना कीतिया जान पर जड़ा टाइम है उसान होन होर परमेशन नहीं दे रहां तुसी प्रोग्राम चाहें तड़ा बहुत बहुत शुक्रिया कोई खास मैसेज जड़ा तुसी जरूर दिना चाहो आँ खास मैसेज सिरफ यही है कि इन दिस पं ना डॉक्टर शो बारून का और माने थे खतम करती है साड़ा यूट्यूब चैनल पंजाम में यूसे टीवी जरूर सब्सक्राइब करो सास्रीकाव